जरुम्बिश ये रेडियो जरुम्बिश उर्दो के आवास है आज 7 सितंबर पीर का दिन और साल 2020 है और आपका मेजबान हुमेरा बलोच आपकी खितमत में हाजर है बी-मसी के बहाली के लिए तुलबा और मुलाजमिन का तादमे मर्ग इतजाजबु कहरताल कैम जारी है जिसमें मुझूदा शर्का दिन बदिन कमजूर होते जा रहे है बुलान के इलाके मच में काबिस पाकिस्तानी फोज बड़ी तादाद में सिला और दीगर साथ उसामान के साथ जमा हो गई है जिसकी वज़ा से इलाके में आपरेशन का ख़जशा जायब किया जा रहा है क्वेटा में काबिस पाकिस्तानी फोज ने सिपी के रियाशी एक नौजवान को जबरी दोर पर लापता किया है दूसरे तरब काबिस पाकिस्तानी फोज के हातों लापता शक्स जखमी हालात में बाजियाभ होने के बाद कराची में दोराने इलक्स जखमों की ताब ना लाते हुए हलाक हो गए हैं तुर्बद में कतल किये जाने वाले बलोच आटिस शाहिना शाहिन के कतल का मुकद्मा उनके शोहर के खिलाब दर्च की गई है महसिन दावड को बलुचस्तान बदर किया जाने के बाद, P.T.M. के दीगर रहनमाओं को अबदल नंगियाल हिसामेद बलुचस्तान बदर किया गया है कराची में कीमाडी को नया जिला बनाया गया है अमरीका ने कहा है कि चीन के पाकिस्तान में तजवीराती मुफाद है जिनकी वज़ा से चीन पाकिस्तान के साथ तालुकात बनाए रखना चाहता है मश्रीकी यूरपी मुल्क कोसोगों ने इसराइल को तस्लिम करके सिफार्थी तालुकात बाहाल करने का ऐलान किया है ये दे चंद आहिम खबरों की सुर्खियां आईए आज की न्यूस बिलिटन में शामिल बरुच सान से मतले खबरे सारी बरुच से सुरते हैं बीमसी बहाली तहरीक की जिरहते मामतादम मार्ग भूकरताल जारी है जहां भूकरताल पर बैटे मुलाजमीन अतलबा की हालत बिगड़ने लगी है जिन्हें बार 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 तबीमदाद के लिए हस्पिताल ले जाया जा रहा है जबकि डॉक्टर तारिक बलूच और बालाच कादिर की तबियत तश्वीशनाक होने पर उन्हें आई सी यू में दाखिल किया गया है बूकरताली कैम्प में मुख्तलिफ सियासी जमायतों सिवल सिसाइटी ट्रेड यूनियन्स और दीगर शख्सियात की इज़ार यक जहती का सलसला भी जारी है दूसरी तरफ तहरी के बाली बीमसी के रहनमाओं का कहना है कि गुजरते वक्त के साथ बूकरताली साथियों की हालत खराब से खराबतर होती जा रही है अगर किसी भी साथी को नुकसान पहुंचा तो ऐसी आग लगेगी पूरी बलोचस्तान में जिसे फिर रोकना मुम्किन नहीं होगा बीमसी बहाले तहरी के शरका के साथ इसहार एक जहती के लिए बीयस सो पज़ार की तरफ से मस्तुंग में शटर डाउन हरताल करके एहतजाज भी किया गया बलोच स्टूडन्टस एक्शन कमेटी के मरकजी तर्जमा ने बोलान मेडिकल कॉलिज एक्ट में तर्मीम के लिए बूक और ताली कैम पर बैटे तलबा और मुलाजमें की सेहत और हकूमत की गेर संजीदगी पर सख तश्वीश का इसहार करते हुए कहा है कि अपने आईनी हक के लिए जिद जहत करने वाले तलबा की सेहत को खतरात लाहक है नेशनल पार्टी के मरकजी रहनुमा कबीर एहमेद मुहमद शही ने कहा है कि बेम सी बहाली तहरीक की तलबा और मलाजमीन कई रोज से तादम मरक भूकर ताल पर बैटे हैं जिनकी हालत गयर हो चुकी है पर बैटे तलबा और मलाजमीन को कुछ हुआ तो उसकी जमदार बलुचस्तान हकूमत होगी बोलान में काबिस पाकिस्तानी फौज ने भारी असलिहा और गोला बारूत के साथ बड़ी तादाद में पेश कदमी शुरू की है जिसकी वजह से एर्दगिर्द के इलाकों में फौजी आपरेशन का खद्शा जाहर किया जा रहा है रेडियो जरुमबिश को मिलने वाली इतलात के मताबिक बोलान में मच्च के इलाके जाफरी सीखोनी और गिर्दनवा में पाकिस्तानी फौर्सस की जमीनी फौज को जाते हुए देखा गया है ताहम मذکورा इलाकों से ताहल किसी किसम की गिरिफतारी या जानी नुकसानात की इतलात मौसूल नहीं हो सकी है। कोईटा से सिबी के रहाईशी एक नौजवान को नामालूम अफराद ने जबरी तोर पर लापता कर दिया है। लापता किये जाने वाले महराब जतोई सकने सिबी को हफ़ते के पर कस्टम की मकाम पर अपने गारी में जबरदस्ती बठा कर अपने हमरा ले गए हैं। याद रहे महराब जतोई को इससे कबल भी पाकिस्तानी खुफिया इदारों ने साल 2013 में जबरी तोर पर लापता किया था और छे महीने के बाद रहा कर दिया था। चार दिन कबल पाकिस्तानी फौज के अकुबत खानों से तश्वीशनाक हालत में बाद आप होने वाला एक शख्स दौरान इलाज इतवार को कराची में जांग की बादी हार गई है। इस बात की तस्दीक बलूच नेशनल मुवमिंट के इनफरमेशन सेकरेटरी दिलमराद बलूच ने स माजी राप्ते की वेब साइट टूइटर पर अपने एक टूइच में करते हुए कहा चार रोज कबल पाकिस्तानी फौजी टौर्चर सेल से तश्वीशनाक हालत में बादयाब होने वाला हमीद वलद मुला अन्वर दौरान इलाज कराची में शहीद हो गए। दिलमराद पलूज का कहना था हमीद सकने बालगतर एक मरतबा पहले भी लापता किये गए थे। पश्टून तहफूज मुवमिंट के रहनमा महसिन दावड को काबिस पाकिस्तानी हुकाम की इमा पर बलूचिस्तान बदर किये जाने के बाद बलूचिस्तान में मौजूद पी टियम क दीगर कारकुनों को अब्दल्ला नंगियाल समेथ बलूचिस्तान बदर किया गया है अब्दल्ला नंगियाल समेथ दीगर रहनमा और कारकुन बलूचिस्तान आये हुए थे जिन्हों ने काबिस पाकिस्तानी फौज की मजालिम की शिकार अफराद के लवाहिकीन से इसहार हमदर्दी के लिए मिलना था मुहसिन दावड को बलूचिस्तान बेदर किये जाने पर बलूच लबरेशन आर्मी की सरबरा बशीर जब बलूच ने समाजी राप्ते की वेब साइट ट्वेटर पर रदे अमल देते हुए कहा है कि काबिस पंजाबी फौज पश्टूनों को ब देरे तसल्ट होना है लेकिन बदकिस्मती की बात ये है कि इस घुलामे तजलील के बावजूद बलूच औ पश्टून काबिस पंजाबी अफ़ाच के खिलाफ कमाहा का मजाहमत नहीं कर रहे हैं इस हवाले से आजादी पसंद रहनुमा अख्तर नदीम बलूच ने एक ट् बजारना नाममकिन है लहाजा इस घुलागर्दी से निजात का वाहिद रास्ता बलूच सिंदी और पश्टून काबिस की मसल्ह मजाहमत है अगर मजलूच काईदीन ने वक्त की जरूरत का अधराक नहीं किया तो आने वाली नसले हमें बुजदिल और अकल से आरी समझ ले बियान में पीटियम के रहनमा महसिन दावर की कोईटा और बलूच सिंदीन आमद पर पाबंदी की शदीद अलफाज में मजमत करते हुए कहा गया है कि महसिन दावर कानून साज इदारी का माजज़ मिम्बर है उसके साथ विफाकी उसोबाई हकूमतों का ऐसा रवया काब तनफरते बढ़ेंगी तृरबत में कतल के जाने वाले आर्टिस्ट और साहफी शाहिन शाहिन के कतल का मुकदमाज की शोहर के खिलाफ दरच कर लिया गया है तुर्बत पुलीस ने मक्तुला के मामो के मदायत में महराब गिचकी जो मक्तुला का मुबयन शोहर बताय जा रहा है कि खिलाफ मकदमा दर्च किया है मकदमे में अमजद रहीम वलदी रहीम बख्ष ने कहा है कि महराब गिचकी जो कि मकतुले शाहिना शाहिन के शोहर है ने पीटी सील कालूनी में अपने 9 mm पिस्टॉल से फाइरिंग करके अपने बीवी मसमात शाहिना बिंत महमद रफी को कतल कर दिया है केज पुलीस के स्पी नजीब पंजरानी के मताबिक शाहिना को महराब गिचकी नामी एक शखस ने जखमे हालत में डिस्ट्रेक्ट हेड़ कौर्टर हिस्पिताल पहुंचा कर खुद रफुचकर हुआ था पाकिस्तान की विफाखती हुकूमत की तरफ से पाकिस्तानी फोर्टस के हातों लापता फराद की बाज़ आपेजाबी के हवाले से काइम कमिशन ने कौईटा में पांच में रोज मुखतलिफ की समात में बारा लापता फराद की केसस सुने गए ताहम कोई लापता शख्स बाज़ अब ना हो सका है जबकि कोई केस भी डिलेट नहीं किया गया है मौकमे दाखल बलुचस्तान के मताबिक कमिशन पांच दिन की समात के दोरान 54 लापता अफराद के केसिस की समात कर चुका है जिन में आठ लापता अफराद के बाज़ अब होने की तस्दीक हो चुकी है कमिशन 12 सित्मबर तक 10 रोज़ असमात के दोरान मजमूई तोर पर 118 लापता अफराद के केसिस सुनेगा ये थे बलुचस्तान से मतलिक खबरे अब इलाकी और आलमी खबरे सुनते हैं दोस्तिन मुराद बलुच से बंदो बस्ति पाकिस्तान खैबर पक्तूंखवा के इलाके शमाली वजिरस्तान में तालिवान के हमले के बाद पाकिस्तानी फाज ने आम अगाम पर दावा बोल कर सेंकडूं अफराद को जबरी तोर पर ग्रिफतार करके अकूबत खानूम में मुनतकिल किया है और इलाके में कर्फियों नाफिस की है मकामी जरा के मताबक गुजश्ता दो दिनों से जनूबी वजिरस्तान की तहसील शक्तोई में पाकिस्तानी फाज ने अवाम पर कियामत ढादी है अब तक की इतलात के मताबक कई घरूं पर बिला जवाद चापे मारे गए हैं और 200 से जाइद न मौकिमे रेवनियों की तरफ से जारी ऐलामिया में कहा गया है कि सिंद लेंड रेवनियों एक उनीस सो सट सट के दफ़ा छे में दिये गए अख्तियारात का इस्तिमाल करते हुए सूबई हुकूमत कराची के जिल गर्बी की हदूद में तबदीली कर रही है और एक नया ज वीजन हारबर का नाम भी तबदील करके केमारी कर दिया गया है अमरीकी हुकाम की एक सरकारी रिपोर्ट में कहा गया है कि चीन के पाकिस्तान में गहरे स्ट्रेटिजिक मफादात हैं जो दोनु मौकिना मसायल के बावजूद दो तरफा आमदगी पर यकजा किये हुए हैं चीन में फाजी और सलामती तरकी के बारे में कांग्रेस को पेश करदा 2020 की रिपोर्ट में अमरीकी मौके में दिफा ने बताया है कि पाकिस्तान इन चंद मुमालिक में शामिल है जहां बेजिंग दो तरफा और कसीर जहत तालुकात बढ़ाना चाता है रिपोर्ट में मजीद कहा गया है कि पाकिस्तान अन मुमालिक में शामिल है जहां चीन ने मुमकिन तरफ पर फाजी रसद की सहूलत के लिए जगूंग पर गोर किया है जबकि चीन और पाकिस्तान ने इस रिपोर्ट को मस्तरद कर दिया है अफगानिस्तान की सूब एक अन्दहार में अफगान सिकुरिटी फॉर्सिस से जड़पूं के नतीजे में दस तालिबान जंग जु हलाक हो गए हैं अफगान वजारत दिफा के मताबिक जनूबी संदहार में जिल्ल शावली कोट में तालिबान की जानब से सिकुरिटी फॉर्सेज पर हमला किया गया जहां सिकुरिटी फॉर्सेज की भरपूर जवाबी कारवाई में तालिबान को जानी नुकसान का सामना करना पड़ा और जड़पूम में सिकुरिटी फोर्सेज ने तालिवान की चार मोटर सैकलों को भी तबा कर दिया है ताहम तालिवान की तरफ से हमले में किसी सिकुरिटी एहलकार की हलाकत के हवाले से कोई ख़बर सामने नहीं आई है मशर्की बहरे रूम में तर्की की तरफ से तेल और गेज की तलाश के मिशन पर पैदा होने वाले तनाज़े के बाद तुर्क सदर रजब तज़िब अरदवान ने पड़ोसी मुलक यूनान को संगी नताइच की धमकी देते हुए कहा है कि यूनान जेर आप कुदरती वसाल क तनाज़े पर अनकरा के साथ मुजाकिरात करे वरना उसे तबाकुन जंग का सामना करना पड़ेगा इस्तंबोल में तबिया शेहर के इफ्तिता के मौके पर बात करते हुए उन्हों ने कहा कि तर्की की हकूमत और अवाम तरह के पसे मनजर और उनके मुरतब होने वाले नत इसराइल को तसलीम किये जाने के बाद इसराइल के वजीर आजम बिन यामीन नेतन याओ का कहिना था कि दोनु मुमालिक के दर्मियान सिफारती तालुकात इस्तिवार किये जाएंगे और कोसोवो भी यरुशलम में अपना सिफारत खाना खोलेगा नेतन याओ का कहिना था कि कोसोवो पहला मुस्लिम अक्सरियती मुल्क होगा जो यरुशलम में अपना सिफारत खाना खोलेगा अक्वाम मुतहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गोटरिस ने खबरदार किया है कि चार शोरिश जदा मुमालिक कांगो, यमन, शमाल मश्रिकी नाइजेरिया और जनुबी सूडन में कहत और बड़े पैमाने पर खुराक के अदम तहफुज के खतरे का सामना हो सकता है सेक्रेटरी जनरल ने अक्वाम मुतहिदा की सलामती कांसल के रुकुन मुमालिक को एक नोट में लिखा है और कहा है कि ये चारों मुमालिक दुन्या में खुराक के सबसे बड़े बोहरानों से दोचार हो सकते हैं, सबसे बड़े बोहरानों से दोचार हैं जबके इन बोहर गर्दों को सजा मौत का हुकम दिया है अदालत ने अपने फैसले में कहा है कि इन दहशत गर्दों ने दाइश की हमायत की थी और सौधी सिकूरिटी फॉर्सेश पर कातलाना हमलूं और जद्द शहर में सिकूरिटी हैड कौाटर्ट पर हमले की मनसूबबंदी कर रहे थे बरतानिया के शहर बिर्मिंगम के सिटी सेंटर में दो गुरोहों के दर्में तसादम और चाकू जनी की वारदाते हुई हैं जिसमें एक शक्स हलाक और दीगर चार जखमी हुए हैं जिन मेंसे दो की हालत तश्वीशनाक बताई जा रही है एनी शाहिदीन के मताबिक मतादिद अफराद को आपस में लड़ते हुए देखा गया जबके लड़ाई के दौरान चाकू भी निकाले गए बरतानवी पुलीस ने हमले के लिजाम में पांच अफराद को गिर्फतार कर लिया है हांकांग में हकूमत की तरफ से इन्तिखाबात मलतवी करने की कोशशियों के खिलाफ इतवार को फिर से मुझाहरे हुए हैं जहां पुलीस ने कमच कम तीस मुझाहरें को गिर्फतार किया है जिन अफराद को हिरासत में लिया गया है उनमें जहुरियत के हकम तहरीक चलाने वाले कई सरकरदा कारकुन शामिल है लिबनान के दारुल हकूमत बेरूत में अगस्त के अवाल में होने वाले धमाकों के बाद हकाम ने मलबे के नीचे से धमाकाखिज मवाद ऐमोनियम नाइटरेट के मजीद 4 टन मिकदार बरामत की है ये धमाकाखिज मवाद बैगू में डाला गया था याद रहें बेरूत पोर्ट मैनेजमेंट और इन्वेस्टमिन्ट के डारेक्टर जनरल बासिम अलकैसी ने इससे कबल इनकिशाफ किया था कि धमाकाखिज मवाद पर मुश्तमिल मजीद कंटेनर्स अब भी मौजूद है इसे के साथ ही आज की न्यूस बिलिटन का इखताम होता है अपने मेंजबान हमेरा बलोज को इजास्त दीजिए और मजीद खबरों के लिए विजिट करते रहे हमारे वेबसाइब स्रुम्भी स्टूंग को